गुड इवनिंग दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल AR Kumar पे। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। दोस्तों, भारत सरकार ने सीधा-सीधा कह दिया है कि hafizsaeed को भारत के हवाले किया जाए। यदि hafizsaeed को भारत के हवाले नहीं करेगा pakistan, तो pakistan ख्याली पुलाव बना रहे हैं कि हाँ, नवाज शरीफ आएंगे तो भारत के साथ अच्छे रिश्ते होंगे। तो दोस्तों, कुछ समय से आपको भी पता होगा कि अननोन पर्सन pakistan में चुन-चुन कर लोगों को मार रहा है, वो भी किसको, जो भारत के दुश्मन थे, उन्हीं लोगों को अननोन गनमैन मार रहा है बार-बार। तो दोस्तों, क्या वो pakistan की एजेंसी आईएसआई करा रही है, pakistan आर्मी करा रही है, या pakistan के लोग कर रहे हैं ताकि भारत के साथ अच्छे रिश्ते हो। लेकिन दोस्तों, pakistan का भारत के साथ रिश्ता इतना आसानी से नहीं होगा, क्योंकि आए दिन और terrorist अटैक हमारे भारत के ऊपर करते आए हैं। वो hafizsaeed जिसने 26/11 के हमले का मास्टरमाइंड है, मुंबई में इतना खूनी खेल खेला उसने, कितने हमारे माँ बहन भाई बहन का खून बह गया, जान चले गए, कितनी माँ विधवाएं हो गई, कितनी बहनें विधवाएं हो गई, कईयों के कोख सुन हो गए, कितनी तबाही किया था hafizsaeed मास्टरमाइंड है 26/11 का, और उसको pakistan अपना हीरो मानता है। एक तरफ देखा जाए तो देखो, hafizsaeed खुला घूम रहा है, उसको जेल में नहीं डाला जा रहा है। और वहीं एक प्रा-, pakistan का प्राइम मिनिस्टर है इमरान खान, उसको जेल के अंदर डाल दिया गया है सड़ने के लिए। वहीं पर अभी कुछ दिन, दो दिन पहले का वीडियो है दोस्तों, pakistan का फॉर्मर जो फॉरेन मिनिस्टर है शाह मोहम्मद कुरैशी, उसको कुत्ते की तरह pakistan की आर्मी ने घसीटते हुए जेल में डाला है। लेकिन नेता हो, विदेश मंत्री हो, प्रधानमंत्री हो pakistan का, उसको जेल में डाल सकते हैं, लेकिन वही एक भारत का एक आतंकवादी, भारत का सबसे मोस्ट वांटेड, जिसको पूरा यूएन है, पूरा नेश-, इंटरनेशनल लेवल पे उसको terrorist घोषित किया गया है, जो दुनिया के तीसरे नंबर पर terrorist वो आता है, वो pakistan में बैठा है और उसको pakistan वाले हीरो मानते हैं। तो जब तक pakistan जितने भी, या दाऊद हो या म-, अजहर मसूद हो या फिर hafizsaeed हो, जब तक इन सबको भारत के हवाले नहीं करेगा तब तक pakistan का भारत से रिश्ता नहीं हो सकता है। और मैं खुद पर्सनली दोस्तों नहीं चाहता हूं कि pakistan से अच्छा रिश्ता हो, क्योंकि आए दिन वो हमारे भारत के पीठ में खंजर ही घोंपते आए हैं। पूरा इतिहास गवाह है दोस्तों। आए दिन कश्मीर में हमारे जो सेना है, हमारे जो आर्मी भाई हैं, उनको पीछे से हमला करते हैं। तो दोस्तों, pakistan पहले hafizsaeed को हम हमारे हवाले करे, उसके बाद किसी तरीके की बात होगी दोस्तों। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें।